Hello everyone, this is Savita Chauhan. Welcome to MBD Arya Model School, class 9th History, chapter 1st, the French Revolution. अभी तक हम स्टूडेंट पढ़ चुके हैं फ्रेंच सोसाइटी और सबसिस्टेंस क्राइसिस पढ़ा, क्या प्रॉब्लम चल रही थी सोसाइटी में, और फिर हमने देखा नेशनल असेंबली की फॉर्मेशन, उसके बाद हमने देखा कैसे मोनार्की फिनिश हो जाता है और रिपब्लिक आ जाता है। हमने देखा 14 जुलाई जो 1789 में जो रेवोल्यूशन चला था उसके रीज़न भी हमने देखे, जो कि किस तरीके के रीज़न थे और क्या एटमॉस्फेयर चल रहा था। तो अभी हमने अभी इतना सब कुछ देखा तो हमने उसमें वुमेन का रोल नहीं पढ़ा। आप देखेंगे कि वुमेन ने भी क्या रेवोल्यूशन में पार्टिसिपेट किया था। तो वो मेन चीज़ है कि वुमेन क्या कर रही थी जब ये सब चीज़ें चल रही थी, क्योंकि अभी तक आपने कन्वेंशन या फिर नेशनल असेंबली में कोई भी देखा नहीं है वुमेन को कि उनका कोई रोल था वोट डालने में या कोई भी ऐसी चीज़ें डिस्कस नहीं करी। तो अब हम वो उनका रोल पढ़ेंगे। Very beginning of women were active participants in the event which brought about so many important change in France society. That means इसमें बोला है कि जब स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा जो वुमेंस थी उन्होंने एक्टिव पार्टिसिपेंट थी, उन्होंने इवेंट्स में पार्टिसिपेट लिया और बहुत इंपॉर्टेंट जो चेंज हुए हैं फ्रांस सोसाइटी में, तो उनका एक बहुत बड़ा रोल है। अगर हम देखें तो जो उनका इन्वॉल्वमेंट थी, pressurize the revolutionary government to introduce measure to improve their lives. तो उन्होंने ये आशा रखी थी जब वो पार्टिसिपेट कर रही थी कि कहीं ना कहीं गवर्नमेंट उनको क्या करेगी, जो रेवोल्यूशनरी गवर्नमेंट है उनको क्या करेगी, उनके लिए उनकी लाइफ को इम्प्रूव करने के लिए कुछ ना कुछ करेगी। Most women of third estate had to work for a living. मतलब अब पहले ये बताया कि उनकी क्या पोजीशन थी वुमेन की सोसाइटी के अंदर। तो वुमेन जो थर्ड स्टेट की थी वो काम करती थी अपना जीवन यापन करने के लिए, and they work as a seamstresses यानी सिलाई का काम करना, लॉन्ड्रेसेस यानी जैसे लाइक कपड़े धोबी घाट जो होता है वहाँ पे ऐसे करना, लॉन्ड्रेसेस का काम करना, सीमेस्ट्रेसेस का काम करना, फ्लावर्स सोल्ड करने, फ्रूट्स वेजिटेबल मार्केट में सेल करना। तो ये सारे काम थर्ड स्टेट्स की वुमेन क्या करती थी अपना लाइफ को लिविंग करने के लिए। और एज ए एम्प्लॉय अगर वो करती थी डोमेस्टिक सर्वेंट्स भी, तो किसके प्रॉस्पर्स पीपल्स के घर में काम करना, एज ए सर्वेंट काम करती थी। And most women did not have access to education, job training. और मोस्टली इन वुमेंस के पास कोई एजुकेशन नहीं हुआ करती थी, कोई जॉब ट्रेनिंग ट्रेनिंग नहीं हुआ करती थी। And only daughter of nobles and wealthier member of third estate could study at a convent. जो मतलब बहुत ज़्यादा रिच या प्रॉस्पर्स फैमिली की लड़कियां हुआ करती थी वो ही कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ा करती थी, उनकी जो फैमिलीज़ है उनको पढ़ाया करती थी और बाद में उनकी शादी कर दिया करती थी। वर्किंग वुमेन जो हैं also to care their families, working women क्या करती थी अपनी फैमिली की भी केयर करती थी। कुक खाना बनाना, पानी लेके आना और घंटों घंटों खड़े होना ब्रेड की लाइन में, बच्चों के केयर करना, तो ये सारे काम करते थे। लेकिन जो उनकी वेजेस हुआ करती थी, जो वर्किंग वुमेन है यानी जो एज ए एम्प्लॉय बाहर काम कर रही हैं, तो वो घर का भी काम करती थी एंड उनकी वेजेस जो होती थी मैन से बहुत ज़्यादा कम हुआ करती थी। तो ये सिचुएशन तो उनकी जो पोजीशन बताई है, ये पोजीशन बताई है मतलब कि रेवोल्यूशन आने से पहले की जो उनकी पोजीशन है, लेकिन वो एक्सेप्ट कर रही थी जब उन्होंने रेवोल्यूशन में पार्टिसिपेट करा कि कहीं ना कहीं हमारी पोजीशन भी इम्प्रूव होगी और हम भी बेटर मतलब सिचुएशन में आएंगे। तो इस ये जो In order to discuss and voice their interest, women started their own political club and newspaper. अपनी इस चीज़ को जो उनके इंटरेस्ट थे, अपनी आवाज़ को उन्होंने बढ़ाया और डिस्कस करने के लिए उन्होंने स्टार्ट करे political clubs, newspaper, Jacobin clubs जैसे आपने सुने थे, तो इन्होंने भी अपने पॉलिटिकल क्लब पॉलिटिकल क्लब्स बनाए और न्यूज़पेपर्स अपने इन्होंने अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वो प्रिंट करके निकलवाए, यानी अपना जो उनका रोल था वो ताकि हाईलाइट हो सके। सिक्सटी वुमेंस क्लब थे उस टाइम पे फ्रेंच सोसाइटी में अलग अलग, जो फेमस था सोसाइटी ऑफ फ्रेंच रेवोल्यूशनरी और रिपब्लिकन वुमेन, ये मोस्ट फेमस हैं दो जो इनके वुमेंस के जिसे हम कह सकते हैं क्लब थे। One of their main demand, main उनकी डिमांड थी क्या? उनकी मेन डिमांड अब थी पॉलिटिकल राइट्स के अकॉर्डिंग, यानी वुमेन इंजॉय करें same political rights according to man, यानी अगर मैन को राइट्स मिल रहे हैं तो इक्वल होना चाहिए वुमेन के। और वुमेन डिसअपॉइंट हो जाती हैं जब कॉन्स्टिट्यूशन आता है नेशनल असेंबली का 1791 में, तो उन्हें पैसिव सिटीज़न के अकॉर्डिंग रखा जाता है, यानी उन्हें वोट डालने का अधिकार नहीं होता है। वो डिमांड करती हैं राइट टू वोट का और elected to assembly and hold political office, वो ताकि असेंबली को इलेक्ट करने में अपना रोल प्ले कर सकें और पॉलिटिकल ऑफिस पे उनका होल्ड हो। तो ये सारी चीज़ें उनकी डिमांड थी। Only then they felt would their interest be represented in the new government, और उन्हें लगा जो उनका इंटरेस्ट है वो रिप्रेजेंट कर सकते हैं न्यू गवर्नमेंट के सामने, यानी ये सारी चीज़ें अगर वो गवर्नमेंट के सामने रखते हैं तो वो ज़रूर सुनेगी। लेकिन in early year the revolutionary government did introduce law, they help improve the lives of women. जो रेवोल्यूशनरी गवर्नमेंट थी, जब कन्वेंशन गवर्नमेंट आती है तो स्टार्टिंग में वुमेंस के लिए वो एक इम्पॉर्टेंट वर्क करते हैं, इंट्रोड्यूस करते हैं लॉ के, ठीक है उनकी लाइफ को भी इम्प्रूव करना चाहिए। और क्रिएशंस टू स्टेट स्कूल उनके लिए स्कूल्स ओपन किए गए, स्कूल में वो कंपलसरी उन गर्ल्स के लिए हो गया कि उनको भेजा जा सकता है और फादर उनको मैरिज करने के लिए फोर्स नहीं कर सकते हैं। मैरिज कॉन्ट्रैक्ट से वो फ्री हो सकते हैं, यानी रजिस्टर अंडर सिविल लॉ। अगर वो लगता है जो marriage was made into a contract entered into freely and registered under civil law, यानी वो एंटर करा सकते हैं, वो फ्री हैं रजिस्टर करने के लिए सिविल लॉ के अकॉर्डिंग अपनी मैरिज को, अपने कॉन्ट्रैक्ट को। और divorce was made legal and could be apply for by both women and man. Divorce दोनों अप्लाई कर सकते हैं और चाहे वो चाहे वुमेन हो या मैन हो, डिवोर्स कोई भी ले सकता है, क्योंकि जिस तरीके से उनको मैरिज अपनी करने के लिए पूरी फ्री थी कि वो करना चाहती हैं या नहीं करना चाहती हैं, तो इसी तरीके से सिविल लॉ बन गया था उनके लिए, शादी के लिए भी तो डिवोर्स के लिए भी कानून बन गया था। Women could now train for jobs, could become artist, run small business. Womens को अब जॉब के लिए ट्रेनिंग दी जाती थी और वो अब आर्टिस्ट बन गई थी और एक स्मॉल बिजनेस भी चला रही थी। अब यहाँ पे जो लेकिन आप देखेंगे स्ट्रगल अभी भी चल रहा है इक्वल पॉलिटिकल राइट्स के लिए, क्योंकि कंटिन्यू अगर हम देखें तो अभी उन्हें राइट वोट डालने का नहीं मिला। और रेन ऑफ टेरर का जो पीरियड है, जो न्यू गवर्नमेंट ने इशू करे थे लॉ, उसने ऑर्डर दे दिए थे कि जो वुमेंस क्लब्स हैं इन्हें बंद कर दिया जाए, बैन कर दिया जाए उनकी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ को, और जो प्रोमिनेंट वुमेन है उन्हें अरेस्ट कर लिया गया और उन्हें एग्जीक्यूटेड कर दिया गया, फांसी पर चढ़ा दिया गया। Women's movements for voting rights, equal wages continue through the next 200 years in many countries of the world. और जो वुमेंस वोटिंग राइट्स था वो कंटिन्यू चलता रहा कई सालों तक, 200 ईयर्स तक हर वर्ल्ड के अंदर सभी कंट्रीज़ में वो फाइट करती रहीं अपने लिए। और ये जो फाइटिंग थी एक इंटरनेशनल सफरेज मूवमेंट था, यानी अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे चल रहा था, सबको वुमेंस को वोट डालने का अधिकार कहीं भी नहीं था, चाहे वो भारत हो या कहीं भी हो। आपने देखा होगा वुमेंस का, आपने यहाँ पे जो भी इंडिया में भी जो भी मूवमेंट चलते थे पार्टिसिपेट तो लेती थी, लेकिन उनका इतना बड़ा एनरोलमेंट नहीं दिखाया जाता था। Example, political activities of French women during revolutionary year was kept alive and inspiring memory. यानी जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ थी फ्रेंच वुमेंस की, वो एक रेवोल्यूशनरी जो ईयर चल रहा था वो एक इंस्पायरिंग मेमोरी क्रिएट कर रहा था उनके जीने के लिए। और फाइनली 1946 में वुमेंस को फ्रांस के अंदर वोट डालने का राइट मिल जाता है। सोचो कितना लॉन्ग टाइम उन्होंने स्ट्रगल करा है 1946, और ये एक लॉन्ग पीरियड है जो कि वुमेंस ने स्ट्रगल करा। सबसे इसमें हेल्दी नाम बोला है जो कि प्रोमिन प्रोमिनेंट नेम है ओलंपी दे ग्यूज, जिन्होंने इस पीरियड में एक रेवोल्यूशन चलाया वुमेन के लिए। और 1748 से लेकर 1793 का जो ये पीरियड बताया हुआ है, और इसमें यही बोला है कि उनका जो जन्म है 1743 का और जो उनका डेथ हुई थी 1793 में। यहाँ पे वो एक इम्पॉर्टेंट पॉलिटिकल एक्टिविटी वुमेन के रूप में दिखाई गई हैं फ्रांस रेवोल्यूशन में। वो प्रोटेस्ट करती हैं अगेंस्ट कॉन्स्टिट्यूशन एंड Declaration of right man citizen, यानी सिर्फ मैन को जो राइट्स डिक्लेयर किए थे उसके अगेंस्ट वो बोलती हैं और एक्सक्लूड करती हैं कि वुमेंस को बेसिक राइट्स तो मिलने चाहिए, और वो एंटाइटल करते हुए इन चीज़ों को शो करते हुए 1791 में लिखती हैं डिक्लेरेशन ऑफ राइट्स में वुमेन एंड सिटीज़न, यानी मैन की जगह वो वुमेन को भी इंक्लूड करती हैं और वो एड्रेस करती हैं, क्यून को बोलती हैं और नेशनल असेंबली में इसको एड्रेस करती हैं, भेजती हैं और डिमांड करती हैं कि ये हमें होना चाहिए। और 1793 में ओलंपिक दी ग्यूज को जैकोबिन गवर्नमेंट ने क्रिटिसाइज़ करते हुए फोर्सली उनको क्या करा, उनके वुमेंस क्लब बंद कर दिए और नेशनल कन्वेंशन ने उनको क्या पाया, दोषी पाया और ट्रेजन का केस लगाया उन पे, यानी देशद्रोह का, और उन्हें एग्जीक्यूटेड कर दिया गया, फांसी पे लग चढ़ा दिया गया। तो ये तो वुमेंस का रोल था कि स्टूडेंट आप देख रहे हैं किस तरीके का उनका रोल था, पहले क्या था सोसाइटी में, लेकिन फिर उन्होंने स्ट्रगल करा अपने लिए और एक पोजीशन उन्होंने गेट करी। अब स्टूडेंट हम पढ़ेंगे the abolition the abolition of slavery, यानी जो दास प्रथा थी उसका अंत कैसे हुआ। रेवोल्यूशनरी सोशल रिफॉर्म में जो मोस्ट जैकोबिन रिजिम का नाम आता है, उन्होंने सबसे बड़ा काम क्या करा, एबॉलिश ऑफ स्लेवरी को ख़त्म करा, मतलब दास प्रथा को, किसमें, फ्रेंच कॉलोनीज़ में, यानी जो फ्रेंच के अंडर कॉलोनीज़ थी, जिन्हों जिन के अंदर ये प्रथा चल रही थी, जैकोबिन रिजिम ने इसको फिनिश करा, उनका ये एक रिफॉर्म था। The colonies in the Caribbean, Caribbean की जो कॉलोनीज़ थी, जैसे हम पढ़ सकते हैं ये हैं मार्टिनिक, गॉडेलोप और सेंट डोमिंगो, ठीक है, गाडेलोप और सेंट डोमिंगो और मार्टिनिक, ये ऐसे प्लेसेस हैं जहाँ पे जो इम्पोर्टेंट सप्लाईज होती थी, commodities such like a tobacco, indigo, sugar, coffee, मतलब ये इन प्लेसों से चीज़ें सप्लाई किया करते थे। और रेलेक्टेंट जो यूरोपियंस हैं, मतलब उनके काम करने की इच्छा ना होना या डिस्टेंस पे काम होना, बहुत दूर काम होना या अनफेमिलियर होना, यानी वो इतना फेमिलियर नहीं थे उस वर्क से, तो वहाँ पे यूरोप के अंदर शॉर्टेज ऑफ लेबर हो गई, प्लांटेशन में काम करने के लिए मजदूर चाहिए थे। तो अब क्या करते फिर, ऐसे ही फिर इस प्लांटेशन में लेबर की कंडीशन को पूरा करने के लिए एक ट्रायंगल स्लेव बना, किसके बीच में, यूरोप, अफ्रीका और अमेरिका के बीच में, क्योंकि अगर यूरोप में स्लेव को पूरा करना है तो क्या होता था, अफ्रीका से लेके आया जाता था और उसे अमेरिका और यूरोप में भेज दिया जाता था। तो ये वहाँ के एक ट्रायंगुलर बन रहा था कि किस तरीके से स्लेव स्टार्ट हुआ सेवनटीन सेंचुरी में। फ्रेंच मर्चेंट क्या करते थे, जो पोर्ट्स थे फेमन, बॉर्डेक्स और नानंते, यहाँ पर आ, ये यहाँ से अफ्रीका कोस्ट में जाते थे और वहाँ के जो लोकल सरदार हुआ करते थे, चीफ्टन हुआ करते थे, उनसे खरीद के लेके आते थे इनको, जो फ्रेंच के मर्चेंट्स होते थे, दास को।
और क्या करते थे, ब्रांडेड एंड शैकल्ड उनको बाँध कर और हथकड़ियों में बाँध कर उनको लेकर आते थे। और जो ये दास होते थे टाइटली इनको बाँध के शिप में ठूस कर मतलब लेके आते थे। और तीन महीने की ये वॉइस हुआ करती थी, यात्रा होती थी और एंटार्क्टिक से होते हुए कैरेबियन तक इनको पहुंचाया जाता था। तो ये एक लंबा प्रोसेस होता था कि कैसे दास जो मजदूर होते थे उनको ख़रीद के लेके जाया जाता था और उनको बेचा जाता था। फिर ये जो मर्चेंट हुआ करते थे फ्रेंच के, ये प्लांटेशन ऑनर को इनको बेच दिया करते थे। एक्सप्लॉयटेशन इनका होता था लेबर्स का बहुत ज़्यादा। और लेकिन जो ये डिमांड थी यूरोपियन में, मार्केट में शुगर, कॉफ़ी, इंडिगो प्लांटेशन में, इनमें वर्कर्स को कंप्लीट करने के लिए, लेबर को रखने के लिए यहाँ पे मालिकों को बेच दिया जाता था। जो पोर्ट होते थे बॉर्डेक्स और नानंते, ये अपने आप में ही प्रॉस्पर हो गए, फ्लरिश होने लगे यहाँ पे स्लेव ट्रेड की वजह से। क्योंकि यहाँ पे जो ये दोनों पोर्ट्स का नाम बताया गया बॉर्डेक्स और नानंते, ये दो ऐसे पोर्ट बने जो जहाँ से मतलब स्लेव को लाया और ले जाया जाता था। यानी ये जो फ्रांस के जो ये दो पोर्ट्स हैं, तो यहाँ से ये अफ्रीका में जाते थे, वहाँ से ख़रीदते थे और यूरोप में अदर कंट्रीज़ में ये पे सप्लाई करते थे। तो एक ट्रायंगुलर सा बन गया था, क्योंकि अमेरिका में भी ये सप्लाई करते थे अमेरिका में, और इस तरीके से ये पूरा अपना एक रोल प्ले करते थे। कॉलोनीज़ जो हुआ करती थी, यानी जिनको अंडर कंट्रोल में कर रखा था यूरोप ने, वहाँ पे काम कराने के लिए लेबर्स चाहिए होते थे, खुद तो ये काम करते नहीं थे, तो इसलिए अफ्रीका से दास लेके आते थे। अब एटीन सेंचुरी में जो क्रिटिसाइज़ किया गया स्लेवरी को फ्रांस में, मतलब इतना ज़्यादा क्रिटिसाइज़ नहीं किया गया, बहुत कम था। नेशनल असेंबली ने यहाँ इसको डिबेट भी करा, बहुत सारे लोगों ने बोला कि ये जो कॉलोनीज़ के अंदर जो लोग हैं, दास हैं, उनके साथ साथ जो फ्रेंच पीपल हैं उनको राइट्स मिलने चाहिए मैन के अकॉर्डिंग, यानी जो ह्यूमन बींग्स के राइट्स हैं। तो सिर्फ डिबेट होती थी, यानी जब नेशनल असेंबली आई थी उसमें सिर्फ डिबेट होती थी कि दास प्रथा नहीं होनी चाहिए, सबको इक्वल राइट्स मिलने चाहिए, लेकिन वो लॉ पास नहीं हुआ क्योंकि उनको डर था, क्योंकि जो ये न्यू मिडिल क्लास थी उन्होंने तो बनाई थी ये असेंबली, तो अगर वो बिजनेसमैन की बात नहीं मानेंगे, क्योंकि इनकम तो उनकी पे ही डिपेंड करती थी स्लेव ट्रेड पे उनकी, तो बिजनेसमैन अपना काम स्लेव ट्रेड से ही अपना फ्लरिश कर रहे थे। तो उनको डर था नेशनल असेंबली को, क्योंकि उसमें तो new middle class businessman class ही थी जो उसको चला रही थी, तो कहीं ना कहीं उनको पता था सपोर्ट खो जाएगा और अगर लॉस होगा अगर हम स्लेव ट्रेड को ख़त्म कर देंगे, तो सिर्फ डिबेट हो रही थी। लेकिन फिर कन्वेंशन यानी जैकोबिन का क्लब का जो टाइम पीरियड था, जो जैकोबिन जो हमने पढ़ा था कि जो पीरियड था रेन ऑफ टेरर, उस टाइम पे जो कन्वेंशन आया था नेशनल असेंबली के बाद, जो वो पीरियड था 1794 में, उन्होंने ये लॉ बना दिया free all slaves in France overseas possession, यानी उनको कोई भी दास नहीं बना सकता, वो फ्री हैं।
लेकिन ये जल्दी ही, ये शॉर्ट टाइम के लिए था, दस साल बाद फिर से चेंज हो गया। नेपोलियन ने री इंट्रोड्यूस करा फिर से स्लेवरी को, यानी उन्होंने फिर से गुलाम बनाने वाली प्रथा चला दी। और प्लांटेशन क्यों चलाई? क्योंकि वो ट्रेड को और जो बिजनेसमैन थे उनको क्या करते थे, प्रमोट करते थे। तो उनको बढ़ावा तो जब भी दे सकते हैं ना जब स्लेव होगा, दास होंगे, काम किससे कराना था। तो इसीलिए उन्होंने प्लांटेशन ऑनर के लिए उनको समझते हुए उन्होंने ये राइट्स जो थे वो ले लिए, मतलब उनकी फ्रीडम जो थी वो स्लेवरी की लेते हुए उनको जो वहाँ से उनको परमिशन दे दी प्लांटेशन ऑनर को, को वो, वो क्या कर सकते हैं, अफ्रीका से निगरों को लेके आ सकते हैं। और जो ये प्लांटेशन ऑनर थे वो इकोनॉमिक इंटरेस्ट की वजह से ये कर रहे थे, क्योंकि उनको फ़ायदा हो रहा था। क्योंकि अगर दास वो आते हैं, निग्रोज आते हैं, तो उनको तो फ़ायदा ही होगा। क्योंकि जो ये निग्रोज क्या थे, निग्रोज का मतलब था जो ये दास होते थे अफ्रीका के, जो इंडिगोस जो इंडिगो या किसी चीज़ में काम करते थे, खेती वगैरह में, प्लांटेशन में, तो उनको निग्रो कहा जाता था। अफ्रीका का ये वर्ड है। अब तो इस पर बैन है खैर। और फिर स्लेवरी फाइनली अबॉलिश कर दी गई 1848 में। यहाँ पे बोला भी हुआ है ये एक ऐसी टर्म है indigenous people of south of Sahara, यानी जो सहारा में रहने वाले, जो अफ्रीका के जो साउथ में, सहारा में, सहारा के साउथ में जो लोग रहने वाले हैं उनके लिए ये वर्ड यूज़ किया जाता था। और ये अब खैर यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि ये बहुत अपमानजनक वर्ड निग्रो समझा जाता है। और इमेंसिपेशन मीन्स होता है एक्ट ऑफ फ्री, यानी आप एक्ट के अकॉर्डिंग, इस एक्ट के अकॉर्डिंग फ्री हैं, आपको कोई भी गुलाम नहीं बना सकता। अब पढ़ेंगे जो रेवोल्यूशन तो हुआ उसका लाइफ पे क्या इफेक्ट पड़ा, यानी पहले क्या सिचुएशन थी और अब क्या सिचुएशन हो गई। पॉलिटिकल चेंज हुआ, लेकिन जो ये आप चेंज देख रहे हो पॉलिटिकल चेंज, क्या लोगों के कपड़ों पर, लैंग्वेज पर और जो वो बुक पढ़ते थे क्या उन पे इफेक्ट हुआ? तो ये जो फॉलोइंग ईयर आप देख रहे हैं 1789 में फ्रांस सौ मैनी चेंजेस, तो बहुत सारे उसमें आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे मेंस, वुमेन और चिल्ड्रंस की लाइफ पर। The revolutionary governments took it upon themselves to pass law. जो भी रेवोल्यूशनरी गवर्नमेंट्स ने लॉ पास करे थे वो translate idea of like a liberty, equality, वो एवरीडे जो प्रैक्टिस की जा रही थी लोगों की लाइफ में, वो उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ा। कैसे वो हम देखेंगे पहले और बाद दोनों को कंपेयर करके। जैसे कि इम्पोर्टेंट लॉ आया सबसे पहले, जो स्टॉर्म, जो स्टॉर्मिंग देखी थी आपने बास्टिल में इन समर 1789 में, तो वहाँ पे आपने देखा कि जो अबॉलिश थी सेंसरशिप।
यानी जो इम्पोर्टेंट लॉ था वो कौन सा आया था? जो पहले ओल्ड रिजिम में क्या था कि जो मटेरियल थे, कल्चर एक्टिविटीज़ थी, बुक न्यूज़पेपर पब्लिश होती थी, वो उस पर सेंसर लगाता था किंग। सेंसर मतलब यानी उसके विदाउट परमिशन, विदाउट आप प्रिंट नहीं कर सकते हो, तो वो सेंसर करता था। लेकिन 1789 में जो बास्टिल का जो इंसिडेंट हुआ था, जो रेवोल्यूशन वहाँ पे हुआ था समर में, उसके बाद से ये सेंसरशिप Abolish कर दी। तो ओल्ड रिजिम में सेंसरशिप थी, लेकिन अब न्यू रिजिम में ये जो गवर्नमेंट लेकर आई थी उसमें सेंसरशिप नहीं थी। Now the declaration, अब क्या डिक्लेरेशन कर दिया था? Rights of man and citizen proclaim freedom of speech expression to be natural right. यानी अब लोगों को ये डिक्लेयर कर दिए थे कि उनको ये राइट्स हैं वो स्पीच देने के लिए, अपने एक्सप्रेस करने के लिए व्यू, और ये सब नेचुरल राइट्स जो उनको जीने का अधिकार मिला है वो ये सब उनको मिलेंगे। अब जो न्यूज़पेपर, पैम्फलेट्स या बुक्स प्रिंट होती थी, उसकी जो फ्रांस के टाउन में जो फ्लड आई है विद पिक्चर, तो उसका भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट हुआ, क्योंकि अब वो ट्रैवल एक जगह से दूसरी जगह कंट्री साइड में भी बुक्स पहुंच रही थी, क्योंकि अब तो सेंसरशिप हटा दी तो कोई भी नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों चीज़ों को डिस्क्राइब कर सकता था, और जो भी इवेंट हो रहे थे फ्रांस के अंदर उसको डिस्कस किया जाता था। फ्रीडम ऑफ प्रेस, प्रेस की फ्रीडम से बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ, क्योंकि अपोजिशंस व्यू जो इवेंट्स को लेकर, यानी अगर हमें कोई चीज़ पसंद नहीं है तो भी हम एक्सप्रेस कर सकते थे। तो each side sought to convince the other of its position through the medium of prints, और प्रिंट के माध्यम से uh, कोशिश की गई कि किस तरीके से uh, जो वहाँ की पोजीशन है उसको कन्विंस किया जाए, लोगों को समझाया जाए कि एक्चुअली में क्या चल रहा है। अब इसमें प्ले, सॉन्ग्स, फेस्टिव प्रोसेशन यानी जो जुलूस निकलते थे उसमें लोगों ने बहुत बड़ी मात्रा में पार्टिसिपेट करा, क्योंकि ये एक एक ऐसा मतलब हम कह सकते हैं grasp and identity with idea such, यानी ये एक एक ऐसा आइडेंटिटी और आइडिया था जैसे लिबर्टी का और जस्टिस का और पॉलिटिकल जो फिलोसफर थे वो पहले क्या करते थे, सिर्फ टेक्स्ट लिखते थे तो कुछ ही लोग पढ़ते थे, लेकिन जो अब ये प्ले हो रहे हैं या सॉन्ग्स हो रहे हैं या फेस्टिव प्रोसेशन होते थे, जुलूस निकलते थे, इनके थ्रू अब जो पढ़ नहीं लिख लिख नहीं सकते हो वहाँ तक भी विचारों को पहुँचाया जा सकता है। तो ये तो आपने चेंजेस देखा कि लोगों की लाइफ में चेंज हुआ, सेंसरशिप हटने से लोगों के जो लोगों के पास अब बहुत ज़्यादा फ्रीडम आ चुकी थी, लिबर्टी आ चुकी थी और उसके आइडिया वो स्प्रेड भी हो रहे थे, यानी उन पहले से ज़्यादा जागरूक हो रहे थे। कंक्लूजन में आपका दे रखा है 1804 में Napoleon Bonaparte का क्या रोल था, क्योंकि ये डायरेक्टरी रोल के बाद जो जैकोबिन गवर्नमेंट ख़त्म हो जाती है, फिर डायरेक्टरी रूल आता है, उसके बाद कौन आता है, फिर नेपा फिर Napoleon Bonaparte आते हैं, वो एम्परर बनते हैं फ्रांस के और वो नेबरिंग यूरोपियन कंट्रीज़ को जीतने में लग जाते हैं और dispossessing dynasty creating kingdom where the place member of his family, और वो मेंबर अपने ही फैमिली के मेंबर्स को इन डायनेस्टी को संभालने के लिए दे देते थे जो जो वो यूरोप में जीतते जा रहे थे। नेपोलियन को देखा जा रहा था मॉडर्नाइज़र के रूप में, यानी वो एक मॉडर्नाइज़र है यूरोप के लिए। उसने बहुत सारे लॉ इंट्रोड्यूस करे प्रोटेक्शन ऑफ प्राइवेट प्रॉपर्टी के लिए, यानी प्रॉपर्टी रख सकते थे, और uniform system of weight and measure provide the decimal system. Like अब पहले क्या होता था, मेज़र करने के हर उस पर मतलब पोर्ट्स पे अलग-अलग मेज़र करने का तरीका होता था। जैसे कि आज बाट सिस्टम है फाइव के जी टेन के जी, तो उससे हम मेज़र कर सकते हैं, तो कोई हमें चीटिंग नहीं कर सकता। लेकिन कोई पत्थर उठा के रख दे कोई भी और कहे भी हाँ ये तो फाइव के जी का है, तो उसमें चीटिंग होने के चांस होते हैं। तो ऐसे ही पहले हर पोर्ट पे अलग-अलग जितने भी होते थे, वहाँ से जितने भी प्लेसेस से निकलना पड़ता था ट्रेडर को, तो उतना ही मेज़रमेंट अलग होता था, जिसकी वजह से टाइम कंज्यूमिंग होती थी और पैसे भी ज़्यादा लगते थे। डेसिमल सिस्टम भी दिया। डेसिमल सिस्टम का भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे पहले ट्वेंटी फोर रुपीज़ ही चलते थे, पॉइंट पे कोई ध्यान नहीं देता था, पॉइंट फिफ्टी पैसे। लेकिन आप देखेंगे रिलायंस के एग्जांपल में ही दो, जब वो बिल बना के देते हैं तो पॉइंट स्पेशल फाइव फिफ्टी जो भी पॉइंट होता है वो पॉइंट के बाद वाले पैसे को भी लेते हैं। उससे क्या होता है कि जो अ, अगर हम पॉइंट फिफ्टी को छोड़ते रहेंगे और ऐसे बहुत सारे क्वांटिटी में अगर हम पॉइंट फिफ्टी पैसे को छोड़ देते हैं, इग्नोर कर देते हैं, तो उससे बहुत बड़ा लॉस होगा। तो डेसिमल सिस्टम और एक जो वेट करने का, जो मेज़र करने का यूनिफॉर्म सिस्टम बनाया था इन्होंने, नेपोलियन ने बहुत अच्छा सिस्टम करने की कोशिश करी। और initially many saw Napoleon is a liberator who would bring freedom for the people. और नेपोलियन को एज ए लिबरेटर उनको देखा जाता था जो कि लोगों के लिए फ्रीडम लेके आएँगे। बट नेपोलियन की जो आर्मीज थी उनके लिए जल्दी ही राय बदल गई, सब उनको इन्वेडिंग फोर्स कहने लगे, एक हमलावर फोर्स कह के बुलाने लगे, क्योंकि उसके जो पॉलिटिकल लॉज थे वो बहुत ज़्यादा मतलब ऐसे लगने लगा था यूरोपियन कंट्रीज़ को कि वो हम पे थोपे जा रहे हैं और हमारी जो फ्रीडम है वो ले छीन ली गई है। फाइनली वो हार जाते हैं वाटरलू में 1850 में डिफीटेड, क्योंकि उनकी जो लालच था वो बढ़ते जा रहा था। यूरोपियन कंट्रीज़ को कैंकर करने के चक्कर में वो एक अपनी आर्मी बढ़ाने की ज़बरदस्ती फोर्स कर रहे थे, उसके अंदर लोगों को भरने की कोशिश कर रहे थे, रिक्रूट कर रहे थे।
और रेवोल्यूशनरी की जो आइडिया थे ऐसे ही बहुत सारे, जैसे लिबर्टी है, मॉडर्न लॉज हैं, यूरोप के अंदर इनका बहुत इम्पैक्ट देखने को मिला। नेपोलियन के जो लॉ थे उनके डेथ के बाद बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा, उनके लोगों को समझ आया कि उनके आइडियाज़ बहुत बेस्ट थे और वो हमेशा रहे, उनको ख़त्म नहीं किया गया। अब जो आप लिबर्टी और डेमोक्रेटिक राइट्स के आइडिया देख रहे हो, जो इम्पोर्टेंट लेगेसी है फ्रांस रेवोल्यूशन से जो हमें मिली है, FrenchRevolution से हमें लिबर्टी और डेमोक्रेटिक राइट्स के जो आइडिया मिले हैं वो फ्रांस से पूरे यूरोप में स्प्रेड हुए और एक, एक ऐसा सिस्टम था कि फेडरल सिस्टम को ख़त्म करके अब डेमोक्रेटिक की तरफ बढ़ रहे थे, वो Abolish हो गया। डेमो जो फेडरल सिस्टम था, जागीदारी, जागीरदारी सिस्टम था। और अब कॉलोनीज पीपल जो थे, यानी जो गुलाम थे, जैसे इंडिया बात, इंडिया की बात करें, अफ्रीका की बात करें, ब्रिटेन के गुलाम थे, तो उनके लोग भी अब इस आइडिया पे काम कर रहे थे फ्रीडम के लिए और वो भी इस मूवमेंट्स को कोशिश कर रहे थे और create a sovereign national state बनाने की अब पूरी कोशिश में लगे हुए थे कि हमें भी ऐसा करना चाहिए। तो सब लोग क्या कर रहे थे यहाँ पे, फ्रांस जो है मेन उसका आइडिया पे वर्क कर रहे थे क्योंकि वहाँ की जो एक सिस्टम देखकर लोग अट्रैक्ट हो रहे थे। सुल्तान जो टीपू सुल्तान और राममोहन राय दो ऐसे एग्जाम्पल हैं इंडिविजुअल्स के जिन्होंने रिस्पॉन्स करा इस आइडिया के लिए। फ्रांस में जो रेवोल्यूशनरी आई थी उस आइडिया पर वर्क करके अपनी कंट्री में वो इस चीज़ को इस्टेब्लिश करना चाहते थे। तो ये दो एग्जाम्पल हैं जो कि उन फ्रांस के इस आइडिया से बहुत ज़्यादा यानी लिबर्टी और फ्रीडम से एक्स वो थे, अट्रैक्ट थे। तो ये इसी के साथ हमारा ये चैप्टर ख़त्म होता है स्टूडेंट। अब हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे important question. Thank you, thank you so much. Keep watching, keep learning.